तो यह हमारा लास्ट वीडियो है इस लेशन का तो पार्ट वन पार्ट वाला वीडियो हम देख चुके हैं तो आपको समझ में भी आया होगा अगर कोई भी डाउट हो समें तो जरूर कॉमेंट सब्सक्राइब कर लिजिए बेला कंप्रेस कर लिजिए ताक की नई वीडियो अप्लोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और वह दोने वीडियो अपने नहीं देखा तो आप वहां पर जाके देख सकते हैं तो हमें देखना है आज लॉंगी ट्यूट के बारे में तो लॉंगी ट्यूट क्या होता है पहले तो वह समझिए देखिए हमने इसके पहले देखा था एक्क्वेटर लाइन देखा था और जो होरिजॉंटल लाइन उस पर होती है ज जो यह सारी लाइन जाती हो उसके उप़र नदन हमेस्वेर में वह होता है हमारा लैटिटिवट ठीक है और पैरलल होती है वह एक दूसरे को इंटरसेक्वस रखना करती पूरा इस तरह और इसे पूरह स सरकल में नी लाइन ठीक है वो इसके बारे में आजम पढ़ेंगे तो यह बाल है समझ लीजे कि यह बाल एक तरीक पेल कि आर्थ को आप मैं नहीं में कंचिदर कीजिए तो यह अगर आप बाल को इस साइड में दिवाइड करोगे पीछे भी करोगे यहां पे भी करोगे तो एक साइड का यह इस्टन वाला हो गया पार्ट और यह वेस्टन हो गया ठीक है तो यही आजम पढ़ने वाले लॉंगिट्यूट के बारे में कुछ एक्टिविटी दी गई है देख लेते हैं यह भी इन फिगर वन पॉइंटेट एंगल एबी सी एंगल डी एफ और एंगल जी एचाइब दा सेम मेजर फिफ्टी डिग्री हाइवर दिस्टेंस बिट्विट्विन एंड सी डी एंड एफ लिया गया है डिग्री मतलब मेजर लिया गया वह फिफ्टी डिग्री का ही है तीनों का लेकिन यहां पे जो अगर आप इसका देखोगे तो यहां पे अगर आप देखोगे एंगल जब बन रहा है इन तीनों का एंगल अगर आप मिलाओ और फिर इन्हें इस तरह किसे मर्स करो मतलब ellipses बनाओ तो इस तरह किसे छोटा बन रहा है और यहां पर किस तरह किसी यह देखिए यह बड़ा बन रहा है और यहां पर भी छोटा बन रहा है ठीक है यहां मतलब कि इस ऐसे भी छोटा बन रहा हो रहा है और यहां पर भी देखिए यह जो आप पार्ट को देखो ठीक है तो अब आप देखोगे यहां पर एक्वेटर लाइन पे तो यह तो बड़े-बड़े दीखेंगे लेकिन जैसे जैसे आप उपर जाते जाओगे जाते जाओगे उपर तो यह सब तो छोटे-छोटे होते जाएंगे लास्ट मिक्दम से उसमें कन्वर्ज हो जाएंगे तो यही इसमें दिया गया है अब यह वाला भी हम देख लेते हैं 1.9 वाला लेट लेट दा लाइन एएम बी जीरो डिग्री ड्रॉद लाइन एम बी मेजर दा एंगल इट मेंच विद दा लाइन एम देखे यह क्या बोल रहा है यहां पर देखते हैं यह आपको क्या करना है यह आपने देखा कि यह आपको नौर्थ पोल से लेकिए यह बी वाले को इस तरह से साथ पोल से यहां पर आपको करना है मैच करना ठीक है यह अंगल अगर इस तरह से कुछ बन रहा है तो इसे क्या करना है और यहां पर भी से आपको इस तरह से मैच और इसकी वरहार में यहहां पर लेते हैं अpell इसका इसका We can draw a semicircle in both of the poles starting with point A. We can draw a similar semicircle through points placed at its degree. These semicircles are known as meridian of longitude. इसी को क्या बले जाता है? Meridian of longitude, जिस तरह कि से आपने यहां पे बनाया? आप और भी बना सकते हो, ऐसे बना सकते हैं, आप और इसके बीच पे भी बना सकते हैं. ऐसे भी और भी लाइन यहाँ पर बना सकते हैं और इस पर कितनी लाइन बना सकते हैं वो हम आगे देखेंगे तो इसी को क्या बोलते हैं? Meridians of Longitude Longitude मतलब Long line है मतलब कि अगर उस बार मैंने आपको बताया था जो latitude होती है इस तरह से मतलब लेटी हुई लाइन इस तरह से लाइन यहाँ पर उपर से लेके नीचे तक Long Long line है इसके लिए क्या बोलते हैं? Longitude, simple ऐसे जाद करिये यहाँ पर आप देख सकते हैं? Longitude के लिए Long है और latitude के लिए LATITUDE तो यहाँ पर LATITUDE लेटी कर सकते हैं लेटी लेटी लाइन लेटी हुई लाइन इस तरह से यह वाली लेटी हुई लाइन और Longitude के लिए इस तरह से Long Long Line ठीक है? यहाँ पर इस तरह से आप यहाँ पर समझ सकते हो चलिए जब आगे देखते हैं One of these meridians is considered to be zero degree, it known as the prime meridian अब देखिए हमने पहले देखा था कि पहले मतलब की दूसरे वीडियो में कि मैंने आपको समझाया था कि इस तरह से जब Earth को बीच से divide किया जाता है तो एक line बनाते हैं पहले उसे equator उसके बाद हम और line बनाते हैं पहले एक main line तो देते हैं उसको equator बनाया उसके बाद और भी line खीची उसी तरह के से अब आपको इतनी सारे line खीचनी है तो उसके उसका कोई prime मतलब main line तो होनी चाहिए तो यही जो एक main line होती है 0 degree पे 0 degree पे जो line होती है उसको क्या बोलते है prime meridian और उसी line के बाद this side line खीची जाती है ठीक है the angular distance of the other meridians from the prime meridian are measured in degrees and are called longitudes और यही जो prime meridian है उसके बाद यह अलग-अलग मतलब की इस तरह के से degree लेके मतलब अलग-अलग degree एक prime meridian हुआ उसके बाद 1 degree, 2 degree, 3 degree इस तरह के से बहुत सारी line खीची हमने फिर इधर सभी 1 degree, 2 degree ऐसे बहुत सारी line खीच दी ठीक है तो इस तरह के से इस तरह के से इस इस तरह के से इस तरह के से लाइन फिगर 1.9 हमने देख लिया the 0 degree and 180 degree meridians lie opposite on the globe forming a circle तो देखिए अगर circle मतलब कि एक globe पे आप देखो तो इस तरह से जो इस तरह से line 0 degree से होती है तो वो क्या करेगी पीछे से भी जाएगी line क्योंकि यह ball की तरह है न पीछे से भी जाएगी तो इस तरह से line बनाएगी तो इस side का भी पूरा मतलब 180 degree meridians होंगे और इस side भी 180 degree meridians होते है मैं आपको एक picture दिखाती हूँ यहाँ पे यहाँ पे देखिए बनाया गया है तो यह देखिए मानलेजी कि यह ball है तो यह जो main line है meridians का उससे लिया गया तो जब यह ball का है तो इस side का क्या हो जाएगा इस side का हो गया eastern hemisphere और इस side का हो गया western hemisphere आपको याद है मैंने आपको बताया था एक्वेटर के side उधर इधर देखेंगे तो northern hemisphere इधर southern hemisphere लेकिन जब हम इसे ऐसे divide करते हैं prime meridian line से ऐसे divide करेंगे तो यह होगा eastern hemisphere और यह क्या होगा western hemisphere तो यहाँ पे आप देखिए यह बनाया गया है यहाँ से ball लिया है और यहाँ पे इस तरह के से line इस तरह से बनाया गया है ओके चलिए अगर आप divide कर दोगे उसे बीच से तो इधर का जितनी line आएगी वह कितनी होंगी 180 पुरा मिला कि इधर की भी कितनी होंगी 180 मिला कि तो वही यहाँ पे बताया कि जिरो डिगरी से और फिर 180 डिगरी यहाँ पे meridians lie opposite on the globe forming a circle तरह से circle पुरा बनाता है this circle divides the earth in the eastern and western hemisphere और यही circle को इस तरह से आप जब divide कर दो तो यह eastern hemisphere इधर western hemisphere ओके all meridians are equal in size और सभी meridians मैंने आपको pick में दिखा है जब आप ball को इस तरह से लोगे तो ball ही है ना यह तो ball का पूरा तो line एक दम जो long अगर आप ले रहे हो जो meridians line ले रहे हो उनकी जो size है वो same होगी जबकि अगर हम ऐसी वाली line खीचेंगे यह वाली तो यह तो चोटी होगी पहले यहां से चोटी होगी चोटी फिर बड़ी फिर यहां पर बड़ी फिर इस तरह से चोटी चोटी मतलब equator के ऊपर और फिर नीचे आते आते वो चोटी line होने लगती है लेकिन जो meridian होती है वो सब equal होती है क्योंकि ball तो यही size है ना ball की size की line यह पूरा जाएगे आगे भी और किसी को मतलब अर्थ की आप बताना चाहरे है कि 10 डिग्री 10 डिग्री माल लीजिए कि है यह 10 डिग्री माल लेते हैं तो east side तो इसे हम बोलेंगे यह जो line के कोई भी कोई भी place है तो हम बोलेंगे यह place कहां पर है यह place है 10 डिग्री east में ठीक east east hemisphere में 10 डिग्री इस इस्ट में ओके वाइल इन दवेस्टन हम इस्वेर यह लेबल से 10 डिग्री वेस्ट 25 डिग्री वेस्ट 135 डिग्री वेस्ट एट्सेटर मीया तरिक लुक्ट उसी तरीक से है यह लटिट्टिउडमे भी मैंने आपको पढ़ा दिया था 30 degree east is the semi circle that joins all places at angular distance at 30 degree from the prime meridian some of them are Cairo, Harare and Durban in Africa तो ये देखिए ये बोल रहा है प्राइम meridian से जो 30 degree अगर प्राइम meridian से देखिए तो सम कुछ Cairo, Harare और ये दुरबन है अफरिका पाले पार्ट में तो वो आपको दिखेगा यहाँ पे meridian की बात हो रही है न तो meridian देखिए ये वाला जो है ऐसे तो इसी line पे क्या है Cairo है ठीक है और अगर ये तो हम बात करें longitude वाल लाइन meridian वाली तो इस line को consider करेंगे अगर हम बात करेंगे latitude तो ये वाली line मतलब कि 30 degree latitude और 30 degree longitude पे ये क्या है Cairo है यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी ये 30 degree ये जो ये line गई है meridian की यहाँ पे क्या है हरारे यहाँ पे क्या है दर्बन तो ये सब इस तरह से दिखाई गई है though the earth is huge in size बहुत बड़ी है we can tell the exact location of place on the earth using latitude and longitude तो इसी तरह से हम latitude और longitude को यूज करके हम places और उसके location को बता सकते हैं क्योंकि earth इतनी बड़ी है तो अभी हमने पहला वीडियो में देखा था कोई बता रहा है ताज महल इस्ट में है कोई बोड़ रहा नौस इस्ट में कोई बोड़ रहा है note that the distance between two adjacent parallels is the same everywhere but the distance between two adjacent meridians is not the same everywhere इसके कहने का मतलब क्या है कि जो parallel होती है उनके बीच का जो line है parallel वाली line ये वाली line उनके बीच का distance same जा रहा है जा रहा है सब के बीच का लेकिन अगर हम बात करें meridian की तो इनकी line क्या होती है कुछ इस तरीके से जाती है कि यहां से same रहंगी पर अब यहां से आप देखिए उपर North pole से और South pole से देखिए किस तरही से जा रही है वह converge हो रही है यहां पे यहां पे दीखिए उनका आपको this तेम दिख रहा है क्या यहां से कम है वो यहां पर फिर ज्यादा हुई फिर यहां पर थोड़ा ज्यादा हुई फिर यहां पर ज्यादा हुई एक्विटर लाइन पर ज्यादा होती है और फिर यहां पर कम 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 इस तरी से कम होती जाती है यहां पर देखें अब अब नीचे तो एकदम कम होती जाएंगी तो इनका इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं है ठीक है गलोब पे अगर आप देखोगी तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि इनके बीच का डिस्टेंस सेम नहीं है अगर आप फिर से दिखा देते हूं मैं आपको औरेंज वाला यहां पर देखिए अब यहां पर जब उसने निकाला इसे तो अब यहां पर देखिए आप यहां से तो कम दिख रहा है यहां पर भी आप देख सकते हो कि यहां से कम है पर आगे जाते जाते वह बड़ा हो जा रहा है फिर नीचे जाते जाते वह फिर से छोटा हो जा रहा है औरेंज किस तरह होता है देख रहे है ना उपर से किस तरह से छोटा होता है यहां पर आके मिल रहे हैं यहां पर उपर से पतले हो रहे हैं यहाँ पर नीचे सा के चाड़े हो जारे हैं तीक कि रेहर ऑरेंज का भी आप बिल्कुल और इस तरीखे से एर्थ की भी लाइन होती है इसके लिए तो यहाँ पर और इंज और आपको पढर ऑणको एक्जामपल दिया है मैंने आपको बताया कि जैसे जैसे यह क्या होता है एक्वेटर पे तो बड़ा रहेगा ठीक है एक्वेटर पे कैसे बड़ा रहेगा आप देखो यहां पे क्या होगा इस तरीके से होगा ऐसे होता है कि स्फियर है ना तो इस तरीके से तो यह क्या होगा यहां पे तो यह बड़ा रहेगा एक्वेटर वाली लाइन पे तो यहां पे यह तो बड़े रहेंगे लेकिन जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे तो यह देखो छोटे होगे उपर एकदम से जीरो हो जाता है इस कम होता जाता है निच्वे जाएंगे तब भी वो कम होता जाता है और पोल पे जाके बिल्कुल जीरो हो जाता है तो डिस्टेंस ब्विन एनी तू एडजेंस प्रेलेल्स इस वन हंड्र इलेवन किलो मेटर उन दे सर्फेस अफ अब देखिए यह लाइन बनाई क्यों गई है यहां पर देखिए वन हंड्र 111 किलो मेटर दिया गया है मतलब की तो एड्जेसंट परलेल यहां पर यह जो है ना equator पे तो यह क्या है यहाँ पे 111 km इस तरीके से जो line है तो यहाँ पे कितना है 111 km की line पे है फिर यहाँ पे 111 km मतलब इसका distance ऐसे ही है कुछ इस तरीके से line है ठीक है 111 km की दूरी पे सारे है meridians जो है the distance between two adjacent meridians is also 111 km on the equator जो यहाँ पे parallel line है उसका भी 111 km की दूरी पे है और meridians जो है वो भी 111 km है equator line पे equator line पे यहाँ पे ध्यान दीजिए equator line पे जो parallel जो है parallel वाली जो line है earth पे उनका क्या है यहाँ पे देखे अगर यह वाली line बात करें यह parallel वाली line तो इन सब के बीच में कितना है 111 km का distance है सब के बीच में कितना 111 km 111 km और जो यह वाली line है इनके बीच में इनके बीच में भी 111 यहाँ पे थोड़ा यह बड़ा बना दिया इन्होंने पर कोई बात नहीं क्योंकि यह ball पे इस तरके से बनाना वह भी मुश्किल काम है फिर भी बनाया है तो वह अच्छी बात है आप भी बनाने की जरू कोशिश कीजिए तो इसमें भी क्या होता है इक्वेटर वाली line यह वाली line पर बेना तो क्या होता है यह जो नीचे जाते हैं वह कम होता जाता है अब एरिया यह कम होते जा रहा है तो 111 km कैसे होगा तो आप समझ सकते हूँ है कि इक्वेटर वाली line पर इनका जो मिरेडियन है उसका भी उतना ही सेम होता है डिस्टेंस ठीक है मिरेडियन का डिस्टेंस सेम होता है और जो लैटिट्यूड वाली line है जो की पैरलल वाली line है उसका तो पूरा का पूरा 111 km ही होता है अर्थ पे इस तरह के से किलो मिटर में डिवाइड करके रखा हुआ है जो लाइन दी गई है अब इसे हमने क्या किया यह जो इतना जो किलो मिटर मतलब की दे दिया गया कि एक एक line बनाया 111 km का एक और बनाया तो इतनी बड़ी अर्थ है तो इसको क्या कि हमने उसे कम करने के लिए चोटे-चोटे यूनिट्स में डिवाइड कर दिया नीट टू डिवाइड दा यूनिट डिग्री इंटू स्मॉलर यूनिट्स कहां पर हमने मतलब कि गर कोई प्लेस किस तरह के से छोटे-छोटी जगहों पर है कैसे है तो उन सब को करने के लिए 100 km का अपने क्वेटर की लाइन तो बना दिया अब उसमें भी मान लिजे कोई की के लिए तो कोई यहां पर है तो उसके लिए 100 km में कोई यहां पर है यहां पर है के हम इसे सब को बोलेंगे की 100 km में प्रेया नहीं नहीं वैसे नहीं into seconds तो डिगरी को भी हमने क्या किया minutes में मतलब उससे भी small इनुट में convert किया मिनिट में और मिनिट को हमने किस्ट में convert किया डिवाइट किया seconds में conventionally latitudes and longitudes are expressed into degrees minutes and seconds इसलिए यह जो आप देखोगे कि अगर हमने देखा कि कोई place कहां पर 30 degree पर है कोई करने का सो और एक डिगरी को कितने मिनिट्स में डिवाइट किया गया 60 मिनिट्स में and 1 minute को 60 second में यह याद रखिए 1 degree को divide किया 60 minute में मतलब 1 degree कितने minute का 60 minute का और 1 minute कितने का तो 60 second का these values are expressed using the symbols degrees यह आपने देखाओ का degrees हमने बोला 10 degree तो यहाँ पर 10 degree minutes तो ऐसे minutes के लिए ऐसा यूज करते हैं ठीक है 10 minutes sorry 10 minutes कुछ इस तरह से और second के लिए तो यहाँ पर दो आ जाएगा ठीक है second के लिए यह आपको याद रखना है आगे आपको इस तरह से पढ़ना है तो यह आपको यह दिमाग में बैठा लो कि किस तरह से degree को divide किया minutes में minutes को second में और उनके symbols भी आपको याद करने है in all we can draw 360 meridians each at a distance of one degree तो 360 का तो यह circle ही होता है तो हमने अगर एक एक डिगरी पर हम लाइन खीचे एक एक डिगरी पर 360 adjusting to 60-डिगरी का होता है तो एक डिगरी तक जाऊगे तो 360 मतलब इसमें कितनी लाइन कित南 की मेरेडियन साब की सकते ओ 360 ठीक है है जीरो डिगरी प्राम मेरेडियन सब्सक Mysteries ऐलो होता है जीरो डिगरी मेरेडियन यह कैसे बिजुन कि सब्सक्राइक प्राइ smarter variety और और इस साइड का भी पूरा 180 वो कैसे होता है 1 डिगरी इस 2 179 East Meridians thus we have 179 in the Eastern Hemisphere Eastern Hemisphere की बात करें तो यह तो Prime Meridian हुआ ठीक है तो इसके कई सारी लाइन खीचेंगे हाँ पे हैं कितने 179 ठीक है पर 159 के लाइन खुचा और यह यह लेकर कितना हो गया 180 और इस साइड में वह गया enlightened कि इधर भी 179 इधर dwikちょ इंगे ठीक, इस्टान में भी 179 और वेंसेट्асन में भी 179 और जो वं डिग्री से लेके 179 मतलब कितना हो रहा है 180 हो डिग्री बेस्ट दिग्री बेस्ट079 डिग्री वेस्ट oh डिग्री से लेके बीछ वाली लाइन यह मेरेडियान माली को छोड किये यहां पर कितनी फीन घिंची गई 180 los तो दस 179 meridians in the western hemisphere तो western में भी कितना है 179 ठीक है और eastern में भी कितना है 169 तो पुरान मिला के दोनों तरफ का कितना हो जाएगा 360 हो जाएगा A game of reading the the meridians on the world map is going on शाहीन शाहीन अंड संकेत are asking each other to locate place on specific meridians and are making notes of the same यहां पे देखिए क्या बोला गया है यहां पे हमें यह देखना है आपको वर्ड मैप लेना है और वर्ड मैप पे देखना है कि इसने जो प्लेस पूछा है कौन सा प्लेस पूछा है रैंगल आइलेंड 180 डिगरी तो आपको देखना है कि वो इस्ट में है या वेस्ट में है ठीक है वो देखना है इस्ट में है या वेस्ट म consecutive meridians is different on different parallels so अगर बात करें कि जो meridians होती है different parallels पे वो different होती है उनके meridians that means it is maximum on the equator at is zero on the both worlds में आपको समझा दिया है equator से अगर आप बात करें तो equator पे इनकी जो यह meridian होती है इनकी line यह क्या होते है ज्यादा होते है it is maximum on the equator and it is zero on both poles तो देखें यहाँ पे क्या बोला गया है meridians हाँ मैंने सही बताया आपको कि यह क्या होते हैं कि यह दिरे दिरे ऊपर ऊपर क्या होते हैं इस तरह किसे line आते हैं क्योंकि ball की तरह है न तो ball का ऊपर का तो area कम है इधर का तो इधर का area तो जादा है पर ऊपर का area तो कम है ठीक है इसके लिए line कैसे कीची गई है ऐसे ऐसे कीची गई है तो ऊपर में जाके zero हो जा रहा है तो zero हो जा रहा है और यहाँ पर equator पर क्या होता है जादा बनता है equator पर यह ज़ो एरिया है यह ज़्यादा बनता है और ऊपर जैसे-जैसे जाते हैं वह कम होता है छी कैई अपने मस्क मेलन खाया होगा जो तरबूज होता है या फिर आपने देखा जो की ऑरेंज का भी आपने देखा तो किस तरीके से उपर जाते जाते वह किस तर्से यह 0 से ऐक्दम से अक्तुएटर कितना है ऊक्तुएटर प्रवाजेट एलेवन किलोमीटर ट्रोपिक ऑफ of Cancer पर है तो इक्यूटर के बाद में अगर देखे हम इस तरह की से देखें तो मालेजिए कि यहां पर यह वाला है लाइन आपका है ठीक है यह पर ज्यादा रहेगा 111 km रहेगा इसका यहां पर कितना रहेगा 111 km रहेगा लेकिन जैसे हम Capricorn पर जाएंगे ऊपर में या नीचे में ठीक है इक्वेटर पर कितना रहेगा 111 उसके ऊपर जाएंगे Cancer पर या फिर Capricorn पर कुछ भी मतलब Capricorn या Cancer पर इक्वेटर के जस्ट ऊपर और नीचे तो कितना हो जाएगा 102 102 इतना हो जाएगा उसका distance यहाँ पे और जैसे जैसे और उपर जाएंगे Arctic या Antarctic पर मतलब नीचे और ज दिखेगा यह नेक्स चैप्टर में आप पढ़ने वाले हो ठीक है तो इस तरह के से इसका distance होता है ग्रेटीक्यूल क्या होता है तो पहले द्यान समझिए यह वाली जो लाइन हुई एक तो यह लाइन बन गई अर्थ पर यह वाला ग्लोब पर यह लाइन बना दिया पूरा अब यही पूरा क्या बन गई दिख रही है ना बिल्कुल इसके जैसा नेट की तरह एकदम जाल की तरह यही क्या है ग्रेटीक्यूल है ठीक है दोनों लाइन को मिलाके अर्ण दोनों मिलके ही जो बनाती है उसे ही क्या बोलते है ग्रेटीक्यूल मतलब जो नेट बनाती है जाल जैसा बनाती ही उसे को बोलते है ग्रेटीक्यूल this facilitates determining the location of a place और ये क्या सुविदा देती है हमें किसी location किसी place की location को determine करने में हमें help करती है thus we use latitudes and longitudes for determining the location on the earth तो earth पे किस latitude पे है किस longitude पे है वो जानने के लिए हमें location fix करने के लिए अर्थ पे ये बहुत ही helpful होती है latitude and longitude this method is being used even in today's modern age quite effectively लेकिन अब अगर हम देखें तो बहुत ही effectively ये use हो रहा है longitude and latitude का कैसे geographical information system GIS GPS ये तो आपके mobile में भी होता है mobile में होता है आप जहां भी जाते हो पता चल जाता है ठीक है crime patrol देखते होंगे आप तो किस तरह से police पता कर लेती है mobile किसी का on हुआ पता कर लेती है कि ये कहां पर है किस location पर क्यूंकि उसमें GPS होता है ठीक है GIS system GPS system ये सब आने लगा है तो पता जल जाता है किस location में वो है और वो easily पकड़े जाते हैं देखा होगा आपने अगर तो ये होता है दोनों ये system होते हैं अब ये देखे इसका GPS का फॉल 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 फॉर्म का है Global Positioning System GIS का Geographical Information System ओके तो आज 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 गूगल मैप गूगल मैप तो आपको पता ही होगा Wikimapia and भूवन ओफ इस्टरो अन दे इंटरनेट हमारा जो मतलब इस रो जहां से हमारा scientific हमारा मतलब जो हमारा जो कह सकते है research वाला जहां से आप देखते होंगे कि किस तरह के से space में छोड़े जाते हैं सब चंद्रयान हुआ या फिर अलग लग सैटिलाइट जो छोड़ जाते हैं तो यह इंटरनेट से मतलब कि यह क्या होता है यह बहुत ही इसी बना देते हैं लॉंगिट्यूड लाइटिट्यूड यह सब इंटरनेट पे भी सब अवैलेबल हैं यह सारे चीजें और बहुत ही हल्फुल होती है हमारे लिए कुछ इस तरह किसे भी गाड़ी में भी अब यह सारी चीजें लगी होती है लोग गाड़ी में भी लगवाते हैं अपने तो लॉंगिट्यूड इस टेक्नलोजी जाओ विलवल ऑन मोबाइल फोन से मोटर कार्स मोटर कार्स में भी यूज होता है और यह GPS इसे क्या बहुत जाता है यह जो आप इंस्ट्रूमेंट देख रहे हैं क्या है GPS है ठीक है यहां पर देखो यह दिख रहा है अगा इंडिया रिजनल पोजेशनिंग सिस्टम इंडिया एज अचीव से लंस इंग लोब पोजेशनिंग टेक्नालोजी ठीक है इंडिया ने खुद खुद यहां पे सिल रिपेंडेंट नाग्लोब ल इस पोजेशनिंग टेकनालोजी पे विध रेल्प ओफ आयर और अैसलेश इंडिया रिजिनल निविगेशन सैटेलाइट सिस्टम इसकी वजह से यह सैटेलाइट है एस दोड़ीं करना बहुत ही एजी हो गया है लोकेटिंग एनी पेस इन्थ प्लेस को लोकेट करना बहु और इंडिया क्या कर रही है यहां पर लांच कर रही है इट विल देन बी पॉस्बेल टूट एनी प्लेस इन रीजिन आफ साउथ एशिया अड इंडियन ओशन प्रिसाइज ली इस से तो क्या होगा साउथ एशिया पुरा एशिया कोंटिटेंट की बात कर रहे हैं साउथ इंडियन ओशन की पूरा एशिय ली मतलब की वहां पर हमें पूरा रीजिन अच्छे से पता चल पाएगा उसका ठीक है कौन सा प्लेस कहां पर है तो यह सब बहुत ही इजी हो जाएगा तो यहां पर हमारा यह लेशन कम्प्लीट होता है फाइनली सो यहां पर आप देख सकते हो कोई भी डाउट हो तो कमेंसेशन वाजर पूछे उसके आगे से गेटीकूल क्या है उसके आगे से कैप्रिकूर क्या है कैंसर जो ट्रोपिक आफिकॉर तो कोई भी प्रॉब्लम हो जरूर पूछिए और चैनल सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंड को भी शेयर किज़ें ताकि उनको भी बोलिए कि वह भी इसे सब्सक्राइब करें बेल अकन प्रेस करिए वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए कोई भी डाउटर है कैसे भी प्र